रक्षाबंधन कब है 2025 में, नोट कर ले राखी की सही तारीख और शुभ मुहूर्त। दोस्तों, आज के वीडियो में बताएंगे 2025 में रक्षाबंधन का त्योहार कब मनाया जाएगा, रक्षाबंधन पूजा विधि और भद्रा काल कब से कब तक रहेगी और राखी बांधने का सबसे अच्छा मुहूर्त क्या है। रक्षाबंधन सनातन धर्म का एक प्रमुख त्योहार है जो हर साल श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। रक्षाबंधन के त्योहार को राखी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस दिन बहन अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है। राखी बांधने के लिए शुभ मुहूर्त पर विशेष ध्यान दिया जाता है, क्योंकि भद्रा के समय में राखी नहीं बांधी जाती है। चलिए जानते हैं इस साल रक्षाबंधन कितनी तारीख को है। रक्षाबंधन तिथि 2025, शुभ मुहूर्त। साल 2025 में रक्षाबंधन का पर्व 9 अगस्त शनिवार के दिन मनाई जाएगी। rakhi purnima तिथि प्रारंभ 8 अगस्त दोपहर दो बजकर तेरह मिनट से पूर्णिमा तिथि समाप्त 9 अगस्त दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगी। राखी बांधने का शुभ मुहूर्त सुबह पांच बजकर छियालीस मिनट से दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक है। रक्षाबंधन पूजा विधि। रक्षाबंधन का पर्व विधि विधान से मनाया जाता है। इस दिन सुबह सबसे पहले स्नान कर साफ या नए कपड़े पहनने चाहिए। फिर पूजा घर में भगवान की पूजा करें। इसके बाद शुभ मुहूर्त में भाई की कलाई पर राखी बांधें। सबसे पहले बहन अपने भाई के मस्तक पर तिलक लगाती है, फिर कलाई पर राखी बांधती है और उसके बाद भाई को मिठाई खिलाती है। इसके बाद भाई अपनी बहन को शगुन में पैसे या फिर उपहार देते हैं। रक्षाबंधन के पर्व का महत्व। रक्षाबंधन शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला रक्षा और दूसरा बंधन। इस तरह से रक्षाबंधन का अर्थ हुआ एक ऐसा बंधन जो रक्षा प्रदान करता हो। इस पवित्र दिन पर बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधते हुए उनकी लंबी उम्र और सुखी जीवन के लिए प्रार्थना करती हैं, तो वहीं भाई अपनी बहनों उनकी रक्षा करने का वचन लेते हैं। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.